देश की एक दिव्यांग चेस्ट चेंपियन ने पंजाब सरकार पर आरोप लगाया है कि वो उसके साथ नाइंसाफी कर रही है मलेखा हांडा नाम की इस दिव्यांग खिलाडी का कहना है कि पंजाब सरकार ने उसे नौकरी और कैश अवार्ड देने का वादा किया था लेकिन अब सरकार मुकर रही इस वीडियो में एक लड़की मेडल्स के साथ नजर आ रही है लड़की ना बोल सकती है और ना ही सुन सकती है लेकिन ये इसकी पहचान नहीं है ये एक चैंपियन खिलाडी है इसका नाम है मलिका हांडा मलिका हांडा भारत की दिव्यांग चेस पिलियर है जो इंटरनेशनल डेफचेंस चैंपियर्शिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारती महिला है उन्होंने वर्ल्ड चैंपियर्शिप और एशियाई चैंपियर्शिप में भारत के लिए 6 मेडल जीते हैं मलिका ने अपने ट्विटर हैंडल पर ये वीडियो अपलोड किया है इस वीडियो में मलिका हांडा का दर्द जलका है मलिका बोल नहीं सकती लेकिन मैडल्स के साथ इशारो इशारो में वो अपनी बात कह रही है मलिका हांडा ने पंजाब सरकार पर बड़ा रोप लगाया है अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि मैं बहुत आहत महसूस कर रही हूँ 31 दिसंबर को मैं पंजाब के खेल मंतरी परगट सिंग से मिली लेकिन अब वो कह रहे हैं कि मुझे सरकारी नौकरी और नगत पुरसकार नहीं दे सकते क्योंकि बधिर खिलाडियों के लिए सरकार के ऐसी कोई नीती नहीं है मलिका का दावा है कि पंजाब के पूर खेल मंतरी ने उन्हें नौकरी और कैश प्राइज देने का वादा किया था लेकिन अब सरकार वादे से मुकर रही है मलिका के मताबिक इससे पहले की सरकार के दोरान उन्हें इन्मिटेशन लेटर पी भी जा गया लेकिन कोविट की वज़े से वो एवेंट कैंसिल हो गया मलिका के मुताबिक जब उन्होंने खेलमंत्री परगड सिंग को ये बात बताई तो परगड सिंग का इस पस्ट कहना था कि ये घोशना पूर खेलमंत्री ने की थी मौजूदा सरकार ने नहीं और चुकि सरकार के पास बधर खेलाडियों के लिए ऐसा कोई प्रावधान नहीं है इसलिए मलिका को नौकरी और कैश अवार्ड नहीं मिल सकता मलिका हांडा सवाल उठा रही है कि पंजाब सरकार ने ऐसी घोशना क्योंकि जिसे वो पूरा नहीं कर सकती मलिका के मताबिक पंजाब की कॉंग्रे सरकार के वादो पर भरोसा कर उनके पांस साल बरबाद हो गए और उन्हें बिवकूफ बनाया गया मलिका ने स्ट्वीट में पंजाब के सीम चरणजी सिंग चन्नी, पंजाब कॉंग्रेस सद्धेक्ष नवजो सिंग सिध्धू और कॉंग्रेस सांसत राहूर कांधी को भी टैग किया है अब देखना है कि क्या देव्यांग चेस्ट चेंपियन मलिका हंडा की शिकायड दूर होती है प्योर रिपोर्ट जी मीडिया